सू प्रभात प्यारे बच्चों, आज की हिंदी की कक्षा में हम स्वरों का धोरान एक बार फिर से करेंगे मैं मनें आपके लिए यहाँ पर प्रश्ण लिखा है चित्र देखकर अक्षर लिखो मैं मनें यहाँ पर पाँच चित्र बनाए हैं इन्हें आपको देखना है और उन्हें देखकर के आपको फाइफ लाइन में स्वर लिखना है तो पहला चित्र है यह चित्र है टूल जो की कार्पेंटर यूज करता है आपको पता है इसे हम कहते हैं हिंदी में ओजार तो पहला अक्षर आप लेकिए आउ से ओजार हम यह आउ को circle करेंगे और नीचे five line में मैं आपने हाँ dot लगाया है उस पर हम आउ लिखने का अभ्यास करेंगे curves बनाएंगे two standing line बनाएंगे two standing line sleeping line second line से हम दो मात्रा लगाएंगे ओ की मात्रा ओ से अजार दूसरा चित्र है उल्लू छोटा ओ से उल्लू मैं हमने यह लिखा है आप छोटे ओ को circle करेंगे और यहाँ जहाँ हमने dot लगाया है उस पर हम छोटा ओ बनाएंगे two counts बनाके इसको हम third line तक लाएंगे और उपर sleeping line बनाएंगे चोटा उसे उल्लू यह चित्रा आप देख रहें किसका है आपने पढ़ा है already चोटी एसे इमली circle करेंगे फर्स्ट जो लैटर है उसको circle करेंगे और यहाँ पर छोटी एसे इमली को five line में लिखेंगे चोथा चित्र है one, one लैटर को हिंदी में कहते है एक एसे एक circle करेंगे यहाँ ए बनाएए standing line slanting line standing line sleeping line join नहीं करेंगे और उपर sleeping line बनाएएँगे एसे एक एसे एक और जो last चित्र है यह चित्र है अंगूर circle करेंगे फर्स्ट लैटर को और यहाँ पर अंग लिखेंगे two curves बनाएँगे third line तक लाएँगे standing line third line पर join करेंगे second line पर sleeping line और उपर बनेगी बिंदी यह बन गया अंग से अंगूर इसी तरह से आप भी अपना वर्कशीट कम्प्लीट करके मैम को नर्सी ग्रूप में भेजिए धन्यवाद क्पा झाल क्पा यह झाल